राश्टपती मोहदें, आदेश होतो निर्वाचन आयोग से प्राप निर्वाचित राश्टपती के निर्वाचन का परमानन पड़ा जाए यते भारत के समिदान के अनुच्षियत 324 द्वारा भारत के राश्पती के पत के निर्वाचन का अधिक्षन, निदेशन और नियंत्रन भारत निर्वाचन आयोग में नहित है और यते शिरी रामनात कोविन्द की पदावधी का अफसान वर्ष 2022 के जुलाई मास के चौबिसमें दिन तदनुसा शक्समवत के वर्ष एक हजार नौसोच्वालिस के श्रावन मास के दूसरे दिन होने के लिए नियत है और यता भारत के राश्टपति के पद को भरने के लिए सविधान तथा राश्टपतिय और उपराश्टपतिय निर्वाचन अधिनियम 1952 के उपबंदों और तददीन बनाये गए नियमों और आदेशों के अनुसार निर्वाचन करा लिया गया है तथा परणाम घोशित क कर दिया गया है अब इसलिए भारत निर्वाचन अयोग एतद द्वारा पर्मानित करता है कि श्रिमति द्रापति मुर्मू वर्ष वर्ष 2022 के जुलाई मास के 21 दिन तदनुसार शक्त समवत के वर्ष 1944 के अशाड मास के तीसमे दिन भारत के राश्पति पत के लिए समयक रूप से निर्वाचित हो गई है भारत गनराजे के 73 वे वर्ष में हमारे हस्ताक्षर और भारत निर्वाचन अयोग की मुर्ष से वर्ष 2022 के जुलाई मास के इस 21 दिन तदनुसार शक्त समवत के वर्ष 1944 के अशाड मास के तीसमे दिन प्रदत किया गया मैं द्रोपदी मुर्मू इस्वर की सपत लेता हो की मैं स्रधापुर्पक भारत के राष्टपती के पद का कार्यपालन करूंगी तदा अपनी पूरी यग्यता से सम्विधान और विधी का परिरक्षन, समरक्षन और परतिरक्षन करूंगी और में भारत की जनता की सेवा और कल्यान में निरत रहूंगी और कल्यान में निरत रहूंगी झाल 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 झाल